प्रदेश में नए शिक्षण सत्र की शुरात हुए तीन महीने हो गए हैं इसके बाद भी धमतरी जिले के अधिकांश स्कूलों में शिक्षकों की कमी बनी हुई है जिसको लेकर पालकों में शासन प्रशासन के खलाब काफी नाराज की भी देखने को मिल रही है दरसल कुछ पालकों ने शिक्षकों की नियुक्ति नहीं होने से उनके बच्चों की भविश्व अंधकार में है जिसका असर परिक्षा परणाम में भी होगा है ऐसे में पालकों ने जोर्द शिक्षकों की नियुक्ति करने की मांग प्रशासन से की है फिलाल प्रशासन का कहना है कि शिक्षकों की कभी दूर करने के अप्रयास लगातार किया जा रहा है अपना परणाम है दाव राम साहो ग्राम सिंग देही सबसे पहली तो में यहां सासन से मांग कर रहा हूं कि इसकुल यह खोल दे है लेकिन शिक्षक की व्यवस्था नहीं कर पाथ है जब तक सिख्षक की व्यवस्था नहीं कर पाई लैकामन के भश्षा अंध्यकार है लैकामन पढ़ा ही कोन थे ऊंतिर्स शिक्षक का अध्यकार है ऑविकर पहली हम ना है जीला सिख्षा का दीकार इक पास आह रहरे जीव महीना पहली है प्लाग सिक्षक के खिलावन पाल ग्राम जो रतीस है सरपंचु अर्तवान में हम लोग हमारे हाई सेकेंडे स्कुल को कि कमी के वज़े से हम लोग मेडम से मिलने आये थे उनका जवाब दिया है कि हमारे पास सिक्षक नहीं है तो हम कहां से देंगे ऐसे करके लेकिन सासन से हमारा अनोध है कि जल्द से जल्द सिक्षक की विवस्ता करें नहीं तो हम लोग हमारे ग्राम पंचायत ग्रामीनों के माध्यम से हम लोग इसकुल में ताया लगा कर इसकुलों को बंद करेंगे हमारे पास तो तीन सिक्षकों की कमी है दो महा हो गया जिले में शिक्षकों की कमी है और युप्ति उत्करण का काम भी चल रहा है जितना पूर्ती हम कर पाएंगे हम कोशिश कर रहे हैं कि बेश्ट कर सकें तुझ जगे में ऐसा भी है कि 167 बच्चों के उपर साथ शिक्षक है पर सब्जेक्ट विशय के शिक्षक कम है तो ये कि इसको सुझाया जाता है